Hello friends, welcome back आपके अपने चैनल बादशाह प्रॉपर्टीज़ पे। दोस्तों आज मैं आपको जो घर दिखाने जा रहा हूँ बिल्कुल एक Duplex House आपको मिलने वाला है और मैं ये कह सकता हूँ एक लग्जरी फ्लैट के प्राइस के अंदर ही आपका अपना घर यहाँ पर बनने वाला है। और ख़ास चीज़ें कुछ ऐसी रहेंगी कि अपना घर जो रहेगा ये बिल्कुल ईस्ट फेसिंग रहेगा, वाइड रोड आपके सामने मिलने वाली है। सो आपके घर में अगर दो गाड़ियाँ हैं, चार हैं, तो बड़े आराम से आपको पार्किंग की कोई दिक्कत नहीं आने वाली, कोई अड़ोसी पड़ोसी नहीं कहेगा कि यहाँ से हटा लो, जगह आपको खुली मिलने वाली है। और वाइड हमने यहाँ पर रखी है, उसके बाद हमने बाहर की तरफ छोटी सी एक पार्किंग यहाँ पर दे दी है, प्लस आपके लिए ग्रीनरी यहाँ रखी है। और हमने जो है ये जो आपकी फेंस यहाँ पर लगाई है, बजाय इसके कि यहाँ पर दीवार की जाए, क्योंकि लुक्स थोड़ा जो है थोड़ी सी ज़्यादा अच्छी मिलती है यहाँ से, थोड़ी अपग्रेडेशन आपको मिल जाती है। उसके बाद आप जब फ्रंट एलिवेशन की तरफ नज़र घुमाते हो तो आपको यहाँ पर ड्यूल टोन आपको यहाँ मिलने वाला है, टेक्सचर डिज़ाइन आपको मिलेगा, खिड़कियाँ आपको फ्रेम के साथ मिलती है, प्लस एक बड़ी बालकनी है जो मैं आपको ऊपर से दिखाऊंगा, नीचे से लेकिन आपको एक अच्छा व्यू ज़रूर यहाँ पर मिलने वाला है। और एक स्ट्रिप लाइट्स है, सेकंड आपके जो है कंसील लैंप्स है, पूरे घर का जो आउटलुक लुक है वो बिल्कुल एक अलग तरीके से यहाँ पर दर्शा देती हैं। तो यहाँ पर हमारी रैंप है, तो यहाँ से आपकी गाड़ी जो यहाँ पर आने वाली है, तो अगर आपके पास हैचबैक है तो बहुत आराम से यहाँ लगेगी। इनकेस आपकी सिडान है तो हम आपका जो गेट है वो एक्सटेंड थोड़ा सा हो जाएगा, तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, दोनों चीज़ें आपकी यहाँ पर होने वाली हैं। तो टू व्हीलर्स के लिए आपके लिए यहाँ पर अलग से जगह आपको मिल जाती है, जहाँ इजीली आपके टू व्हीलर्स जो है लग जाएंगे। और ये फ्रेम वाली लुक आपको यहाँ पर मिल जाती है, जिसके दोनों तरफ आपके जो है टू वे लैंप्स जो है आपको मिल जाते हैं। और दोस्तों बता दो जो लोकेशन आपकी रहेगी बिल्कुल चंडीगढ़ के पास है, Sector 124 Mohali, जो कि डेवलपिंग एरिया है, लेकिन एक वाकई बड़ी अच्छी जगह है, क्योंकि आपका घर जिस जगह पर है एग्जैक्टली यहाँ से बिल्कुल एक तरफ आपको 100 फुट की रोड और दूसरी तरफ 200 फुट की रोड इन फ्यूचर आपके कनेक्ट होने वाली है। तो एप्रिसिएशन का अगर मन चाहते हैं तो अभी तक तो आपने बहुत देखे होंगे, लेकिन यहाँ पर आप आने वाले टाइम में बहुत ज़्यादा देखने वाले हैं। तो चलिए थोड़ा सा और बढ़ते हैं आगे की तरफ। तो यहाँ हमारा मेन एंट्रेंस डोर आने वाला है, जो कि फ्लश डोर है। तो फ्लश डोर के ऊपर काफ़ी कुछ काम आपको यहाँ पर नज़र आएगा, स्ट्रिप डिज़ाइन आपको मिल जाते हैं स्टील के साथ, उसके अलावा ड्यूल टोन आपको यहाँ पर टेक्सचर मिल जाएगा। और यहाँ जो है आपके लिए येले की तरफ से डिजिटल डोर लॉक भी आपको मिल जाते हैं। तो चलिए ओपन करते हैं अंदर क्या कुछ है। तो दोस्तों जैसे अंदर आते हैं ना, तो यहाँ पर एक अच्छा माहौल हमें सामने की तरफ नज़र आता है, क्योंकि एक तरफ वॉल जो है वो हल्का सा ग्रेइश लुक है, जिसके ऊपर दो लैंप्स दोनों तरफ आपको मिलेंगे, एक अच्छी लुक आपको यहाँ पर दे देते हैं अपने ड्राइंग एरिया की। और जब हम इस तरफ देखते हैं तो आपको यहाँ पर एक बड़ी सी विंडो नज़र आती है। और मैं बता दूं पूरे घर के अंदर जो लाइट और वेंटिलेशन है बहुत अच्छा मिलने वाला है। सिर्फ ये बात नहीं है कि आपका ईस्ट फेसिंग है, प्लस ये भी है कि डिज़ाइन कुछ इस तरीके से किया गया कि हर तरफ जो है लाइट वो पूरी और प्रॉपर एक अच्छे वे से यहाँ पर अंदर आती रहे। तो ठीक यहाँ पर एक हल्का सा टीवी पैनल हमने बनाया है आपके लिए, जहाँ पे नीचे स्टोरेज भी आपको मिल जाएगी।
तो ड्राइंग और डाइनिंग दोनों यहाँ पर आपके लगने वाले हैं। अठारह बाई ग्यारह की आपकी स्पेस यहाँ पर रहेगी। तो मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत बड़े बड़े आप जो दोनों चीज़ें लगाएंगे, लेकिन एक अच्छे वे से आप लगा सकते हैं। तो ईज़िली अगर आप यहाँ पे ड्राइंग एरिया में सॉरी सोफ़ा लगा रहे हैं तो फाइव सीटर लगाएं तो बहुत अच्छे से आपका लगने वाला है। और यहाँ पे अगर आप डाइनिंग लगाना चाहते हैं सिक्स सीटर तो सिक्स सीटर लग सकता है, लेकिन अगर फोर लगाएंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि विड्थ आपकी अच्छी है, आने जाने के लिए जगह चाहिए तो उस मुआवजे से। अदरवाइज़ आप जैसा मर्जी लगाएं बहुत आराम से यहाँ पर लगने वाले हैं। सीलिंग पर एक अच्छा डिज़ाइन आपको मिलने वाला है, प्रॉपर कंसील लैंप्स आपके मिलने वाले हैं। और आपकी स्टेयर्स हमने जो है यहाँ पर इंटरनल रखी हैं, तो संडे के दिन है, हमें नहीं नहाना तो कोई बात नहीं, अंदर ही है घर के अंदर, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। जैसे मर्जी आप ऊपर नीचे होते रहिए, कोई नहीं देखने वाला यहाँ पे। और स्टेयर्स के बैक साइड पे ना आपको छोटी सी स्टोरेज यहाँ पर मिल जाएगी। तो कई बार होता है छोटी मोटी चीज़ें हैं हमने रखनी है, हल्की सी स्टोरेज चाहिए, तो वो आपका काम सारा यहाँ पर होने वाला है। और ठीक आपके जो यहाँ पर डाइनिंग एरिया आने वाला, डाइनिंग टेबल के साथ ही आपका जो यहाँ पर किचन आपको मिलेगा। और किचन को ना पूरा फ्रेम के साथ यहाँ पर डिज़ाइन किया है। आप देखिए फ्रेम है पूरा, एक अच्छा फ्रेम आपको वुडन यहाँ पर मिल जाएगा। बीच में कंसील लैंप्स है जो हल्की सी लाइट नीचे देते हैं, अच्छी लुक यहाँ पर आ जाती है। उसके बाद एक सेमी ओपन वाली जो फीलिंग होती है वो यहाँ पर किचन की मिल जाती है। तो जैसे हम अंदर आते हैं तो हमारे पास यहाँ किचन का साइज़ बहुत अच्छा आता है, प्लस उससे पहले जो लुक्स है किचन की वो अच्छी हमें मिल जाती है। तो 11 फीट की किचन है यहाँ से वहाँ तक की, और तकरीबन जो है आपका आ, सात फीट के आसपास यहाँ पर जगह मिल जाती है। मैं एग्जैक्टली बता देता हूँ, ten point eight nine something इसकी बन जाती है। ग्यारह मैं इसलिए कह रहा हूँ ताकि आपको इजीली समझ आ जाए। तो ये कह सकते हैं पौने ग्यारह कह सकते हैं, पौने ग्यारह बाय पौने सात आपका जो साइज़ है यहाँ पर आपको मिल जाता है। तो उसके अंदर एक यू शेप जगह मिल जाती है, और यू शेप के अंदर आप देखेंगे तो इस तरफ जो है बिल्कुल वेट एरिया डिज़ाइन किया है। वेट एरिया के अंदर डीप सिंक आपको मिल जाता है, वो कि बड़ा है, साउंडलेस है। ऊपर इसके आपको जो है रैक मिल जाएगा ईजिली, जब बर्तन वर्तन धो के आप यहाँ पे रख सकते हैं। उसके बाद खिड़की बिल्कुल सही जगह पर है ताकि लाइट जो है वो पूरी यहाँ पर आए अच्छे से, और ये एरिया पूरा जो है आपका टाइल के साथ कवर हो जाएगा। तो ठीक यहाँ पे आपकी जो है कुकिंग जो होता है कुक टॉप है वो आपका यहाँ आ जाएगा। ऊपर चिमनी के लिए जगह भी आपको मिल जाएगी। और थर्ड शेल्फ जो है यहाँ पर आपकी चॉपिंग वाला काम जो होता है वो पूरा हो जाएगा। तो पूरा यू शेप है, थ्री वे किचन आपकी यहाँ पर पूरी कंप्लीट यहाँ पर प्रॉपर बनती है। टोन यहाँ पर ड्यूल रखा गया है। नीचे भी आपके पास जो है ड्रॉर्स पूरे प्रॉपर आपको मिलने वाले हैं ताकि हर तरह का सामान आ जाए आपका यहाँ पर। बड़े भी हैं ड्रॉर्स आपके, छोटे भी हैं, हर साइज़ के हिसाब से आपको मिलने वाले हैं। तो एक अच्छी किचन कह सकते हैं इसको कि जहाँ पे सारी चीज़ें पूरी और प्रॉपर वे के साथ आ जाती हैं। तो यहाँ से बाहर निकलते हैं और इस तरफ हमारा एक दरवाज़ा है जहाँ से अंदर बढ़ अंदर की तरफ बढ़ते हैं। तो ये हमारा दरवाज़ा जो हमें ले आता है हमारे बेडरूम की तरफ। तो हमारा फर्स्ट बेडरूम जो आपके सामने है, खुला डुला एरिया यहाँ पर आपको मिल जाता है। तो यहाँ सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ती कि हमने कहाँ पे किस तरीके से बेड लगाना है। तो आपके पास दो वॉल्स हैं, दोनों पे आपको जगह पूरी मिलेगी। सीलिंग पर एक अच्छा डिज़ाइन आपको पूरा मिल जाता है।
तो साढ़े तेरह बाय साढ़े दस का साइज़ आपके पास यहाँ पर आपको पूरा प्रॉपर मिल जाता है। तो एक तरफ आपकी वार्डरोब है जो कि चॉकलेट कलर के साथ है, सीलिंग की हाइट तक आपकी वार्डरोब रहने वाली है। यहाँ पर आपका ड्रेसिंग एरिया पूरा प्रॉपर मिलेगा और ड्रेसिंग में भी आपकी जो स्टोरेज है वो पूरी रखी गई है। नीचे भी स्टोरेज आपकी पूरी प्रॉपर मिलती है। तो जैसे कहते हैं छः बाय साढ़े छः का बेड एक नॉर्मली बनता होता है, जिसे हम किंग साइज़ बेड कहते हैं, एक अच्छा साइज़ कह देते हैं इंडियंस के हिसाब से। तो आपका यहाँ पूरा प्रॉपर वे से आएगा। उसके बाद भी आपके पास दोनों तीनों तरफ जगह आपकी पूरी बचने वाली है। तो जैसे मैंने कहा था कि सिर्फ ईस्ट फेसिंग की बात नहीं है कि लाइट हमारे घर में पूरी आती है। तो यहाँ पर आपके सामने खिड़की है जो कि काफ़ी बड़ी है, लाइट पूरी अंदर थ्रो करती है यहाँ से, ताकि आप जो है इसका पूरा मज़ा ले सकें। तो यहाँ पे फ़िलहाल पीछे वॉशिंग एरिया, लेकिन उसके पहले मैं आपको यहाँ पर दिखा दूँ, आपका वॉशरूम यहाँ पर अटैच रहने वाला है। और वॉशरूम आप देख सकते हैं बिल्कुल ड्राई और वेट कॉन्सेप्ट के साथ पूरा डिज़ाइन किया गया। सबसे पहले आपका सिंक आ जाता है, फिर आपकी सीट है और फिर आपका वेट एरिया। और जो टाइल वर्क है वो बड़ा अलग सा यहाँ पर आपको नज़र आता है। एक अच्छी जो लेवल की टाइल वर्क होती है ना, वो आपको पूरी यहाँ पर नज़र आने वाला है। उसके बाद हमारा ये दरवाज़ा जहाँ से हम बाहर आते हैं, तो आपने ये भी देखा होगा कि जो बजट हाउस होते हैं या सौ गज के घर होते हैं, चार मरले के घर होते हैं, उनके अंदर ये जो साइज़ होते हैं वो बड़े कम यहाँ पर आपको मिलते हैं। लेकिन यहाँ पर आपके पास ना पूरा है और इस बैकयार्ड में इजीली आप वॉशिंग, क्लोथिंग दोनों चीज़ें बहुत आराम से कर सकते हैं। टैप आपके पास मिल जाती है, जगह आपके पास पूरी प्रॉपर मिल जाती है। तो जगह को कहीं ख़राब होने भी नहीं दिया, लेकिन जगह पूरी बना भी दी है। और स्टेयर्स हमने अंदर इसीलिए निकाली है ताकि आपके पास आगे पीछे दोनों तरफ जगह भी बन जाए और प्लस आप इसका एंजॉयमेंट पूरा कर सकें। हाँ, मैं ये कह सकता हूँ कि इसे आप रेंट आउट नहीं कर सकते, लेकिन एक कंप्लीट फैमिली के लिए एक चीज़ होती है जो बेहतर चीज़, वो आपको यहाँ पूरी मिल जाती है। और ये डिज़ाइन ना यूजली जो होता है यूरोप की तरफ बहुत ज़्यादा चलते हैं, क्योंकि वहाँ पर जो होता है बाहर निकलना बड़ा मुश्किल होता है, ठंड ज़्यादा होती है, तो हम लोग अलग तरीके से जीते हैं, लेकिन ये डिज़ाइंस वाकई बड़े अच्छे होते हैं। तो यहाँ हमारे पास एक वॉल है, वॉल के ऊपर हमने जो है ग्रास कारपेट यहाँ पर लगा दिया। ये बिल्कुल मेंटेनेंस इसकी कोई नहीं मांगता, ये बिल्कुल एक बार लगा दिया लगा दिया, बेफिक्र हो जाइए। और लैंप यहाँ पर दे दिया ताकि एक हाईलाइट हो सके ये वॉल, और जब भी आप ऊपर आए तो आपको एक अच्छा व्यू मिले। तो छोटे छोटे स्टेप्स हैं, हम ऊपर आते हैं। इस तरफ हमारे पास एक बड़ी सी विंडो है आपके लिए ताकि लाइट पूरी आए, और उसके बाद ये छोटा सा एरिया, और ये एरिया आपको कनेक्ट करता है एक तरफ आपकी बालकनी के साथ और दूसरी तरफ आपके बेडरूम्स की तरफ। तो चलिए मैं पहले आपको बालकनी की तरफ ले चलता हूँ। तो ये आपकी फ्रंट बालकनी जहाँ पे काफ़ी बड़ा स्पेस आपको मिल जाता है, इजीली चेयर्स लगाकर आप बैठ सकते हैं। यूजुअली ये जो जगह होती है आपके चार मरले के घर के अंदर या सौ गज के घर के अंदर ये बहुत कम मिलती है, लेकिन यहाँ आपके पास काफ़ी अच्छी खासी है। इजीली चेयर लगाकर आपके पास ना यहाँ पर भी वॉल जो हमने पूरी ये नौ इंच की रखी है, ताकि आप यहाँ पर इजीली कुछ लगाकर बैठना चाहें तो बैठ भी सकते हैं। और बीच में आपको पिलर का डिज़ाइन मिल जाएगा जो फ्रंट को भी अच्छा लुक दे देता है और प्लस घर को एक मजबूती भी दे देता है। तो दोनों काम हमने यहाँ पे फ्रंट में किए। तो यहाँ से वापस अंदर की तरफ आते हैं।
तो इस तरफ हमारा ऊपर के एरिया में फर्स्ट बेडरूम या फिर इस घर का जो है सेकंड बेडरूम मैं कह सकता हूँ। तो साइज़ आप देख ही रहे हैं, काफ़ी खुला डुला सा है, अच्छी स्पेस है। अंदाज़ यहीं पे देख के समझ आया था कि हाँ मज़ेदार जगह आपको यहाँ पर मिलने वाली है। तो जब लाइट अपने घर के अंदर पूरी आती हो ना हर तरह से, तो वैसी बात अलग हो जाती है। तो यहाँ पर हमारे पास जो है बारह बाई दस की जगह आपको यहाँ पर मिलने वाली है, सॉरी बारह बाई साढ़े दस की जगह। तो यहाँ से यहाँ तक आप जगह पूरी देख सकते हैं। वार्डरोब को हमने यहाँ पर कर दिया साइड पे ताकि आपकी जो जगह वो ख़राब ना हो बिल्कुल। ड्रेसिंग एक अलग तरीके से आ गया, इसके साथ ही आपका जो है वॉशरूम आपको अटैच मिल जाएगा। और ठीक इस बेडरूम के साथ आपके पास एक बड़ी विंडो है ताकि आप इसका पूरा मज़ा ले सकें। और इसी बेडरूम के साथ आपके लिए एक बालकनी रहेगी जो कि अटैच रहने वाली है ताकि आप जो है लाइट का पूरा मज़ा यहाँ पर ले सकें। तो पीछे भी आपके पास जो लाइट वेंटिलेशन वाला काम है वो पूरा होने वाला है। मैं दूसरा बेडरूम भी आपका यहाँ से कनेक्टेड रहेगा, वैसे सामने से भी है, मैं वहाँ से भी आपको दिखा देता हूँ। तो अगेन हमारे पास जगह यहाँ पर रहेगी वो पूरी बारह फीट की रहेगी। और यहाँ हमने जो बॉर्डर है उसको हमने इनबिल्ट कर दिया ताकि आपकी जगह बिल्कुल भी ख़राब ना हो। और यहाँ आपके जो रहेंगे ये पल्ले आपके बिल्कुल स्लाइडर्स के साथ रहने वाले हैं। जगह आपको ऊपर नीचे ऐसी पूरी प्रॉपर मिलने वाली है, क्योंकि मैंने अभी तक कोई वार्डरोब खोल कर नहीं दिखाई है आपको, लेकिन स्पेस आपको पूरी मिलेगी, उसमें कोई दिक्कत नहीं आने वाली। तो वैसे इसकी जो एंट्रेंस है वो यहाँ से रहेगी जहाँ पे आपकी स्टेयर्स हैं। तो, तो वैसा कुछ नहीं है कि उस तरीके मैं पीछे से आया तो पीछे से ही जगह रहेगी। और इस बेडरूम के साथ भी आपका जो वॉशरूम है वो बिल्कुल आपको अटैच मिलने वाला है। सेम बड़े बिल्कुल अलग से कलर्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, अच्छे कलर्स हैं बिल्कुल। ये लुक्स देखते हैं ना तो अच्छा एक फील आती है कि हाँ हाँ बिल्कुल ये अच्छी चीज़ है कि हमें मिल रही है। तो यहाँ पर हमारे पास ना स्टेयर्स है जो हमें ले जाती है ऊपर की तरफ, क्योंकि जब अपने Independent house की बात होती है तो वहाँ पर ये चीज़ होती है कि छत का पूरा मज़ा लेना है। चाहे हमने छत पे कभी कुछ करना नहीं होता, लेकिन स्टिल अपने पास एक चीज़ बच जाती है कि जो मर्ज़ी कर सकते हैं। तो यूजली ज़्यादातर तो ये काम आती है छत आपकी वॉशिंग क्लोथिंग के लिए आती है। धूप सेकने वाला काम तो बहुत कम लोग करते हैं, लेकिन करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। विटामिन डी है या बहुत सारी चीज़ें जो हमें सूर्यदेव से मिल जाती हैं। तो दोस्तों ये है हमारा आज का घर जो कि बाईस बाई चालीस के हिसाब से बनाया गया है, सौ गज के अंदर डिज़ाइन किया गया है। Duplex house sector 124 Mohali के अंदर, जो कि चंडीगढ़ के बिल्कुल पास है। सारी फैसिलिटीज़ आपको बड़े आराम से यहाँ पर मिल जाती हैं। उम्मीद है आज का घर का डिज़ाइन या फिर आज का घर आपको अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिए, दोस्तों शेयर कीजिए वीडियो को, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम फिर मिलेंगे ऐसे एक और घर के साथ, तब तक के लिए इजाज़त लूँगा। आपका दोस्त गुरविंदर, सत श्री अकाल।